कुम्ब राशी तुम्हारा हर एक अधुरा सपना सच होगा किसी द्यवता के कदम आपके घर पढ़ेंगे नमस्कर दोस्तो जय भूलेना दोस्तो आज हम आपको 28 जून की कुम्ब राशिपल बताने वाले हैं दोस्तो इस दिन का सामने राशिपल के सा रहेगा आपके लिए इस दिन की important बाते के सा रहेगी आपको कौनसे बातों का देहन रखना है आपका धनर राशिपल लव राशिपल करियर राशिपल और आपका स्वास्त राशिपल के सा रहेगा सबी बाते विस्तर पुरवक इस व आपको देखने को मिले और इससे आप आने वाली दिनों के बारे में पहले से अनुमान भी लगा सकते हैं तो चले दोस्तो बिनोत गवाएं जानते हैं कुंबराशे के बारे में दोस्तो आज आपको अपनी महनत का फल मिलने की प्रभल संभ़ोना बन रही है अगर आप नोकरी करते हैं तो दफ्तर में बॉस का सानिध्य प्राप्त होगा साथ ही आपका कोई महतोपुर्णा कार्या आज बिना किसी बादा की ही पूरे होने में असर है छोटे व्यापरियों के लिए लाब वाला दिन साबित हो सकता है अच्छे योग इनके लिए भी बन रहे हैं आर्थीक मोर्चे पर आज का दिन मिला जुला रहेगा आपको अपने बजट के अनुसार ही खर्च करने की सलाह दी जाती है जितना बजट हो जितना आपका पेमेंट हो उसके हिसाब से अपना खर्चा रखेगा उसके हिसाब से सेविंग्स भी बना कर रखेगा फ्यूचर प्लैनिंग्स भी बना कर रखेगा पारिवारिक जीवन में स्तितिया सामने रहेगी घर के सदोस्यों के साथ आपका रिस्ता अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ प्रेमें उर्द्धी होगी स्वास्ते का मामला ठीक रहेगा तो चले अब बात करते ही कि आपका सामन्य राश्चिपल के सा रहेगा उसके बारे में काम पर प्रतिस परधा बढ़ रही है कड़ी मेहनत करना जारी रखे और आपको पुरस्कृत भी किया जाएगा किसी रुण या आर्थिक चिन्ता को कम करने के लिए वेतन बढ़ सकता है या बोनस मिल सकता है उनके साथ रहे जो आप पर निर्बर है पालतु जानौर भी सहचारिता की पेशकश करेंगे आज सयम रखे अन्यता नुकसन हो सकता है कारेस्तान की तुलना में घर के मामलों की और अधिक ध्यान रहेगा आप अतित के बारे में सोच कर उदास मसुष कर सकते हैं हम गलत इंसान से प्रेम कर सकते हैं उसके लिए रो सकते हैं लेकिन हमारी गल्तियां ही हमें सही इंसान तक पहुंचने में मदद करती हैं तो चले अब बात करती ही कि आपको कुंसे बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में जानते हैं उन परस्तितियों के लिए खुद को दोश ना दे जिने ठीक नहीं किया जा सकता इसके बजाए खुद का सोचे और अपने स्वास्तकाद ध्यान रखे यात्रा के दवरान साउधान रहे संचर के विबिनत तरीके आपको वियस्ते रखेंगे बस दुसरों से बात करते समय शब्दों का प्रयोग सोच समझ कर करे अत्रिक तो जिम्मेदारियों को आप बखुभी निभाएंगे आप अपने रास्तें खुद चुनिए क्योंकि आपको आपसे बहतर और कोई नहीं जानता दोस्तो बात करते ही कि तुमारा अधुरा सपना किस तरह से सच होगा उसके बारे में जानते है दोस्तो हर एक व्यक्ति चाहे वो चोटा व्यक्ति हो कि या फिर बड़ा व्यक्ति हो कोई गरीब व्यक्ति हो या फिर कोई पैसे वाला व्यक्ति हो दोस्तो हर एक के कोई ना कोई सपनी जरूर होते हैं किसी के सपने चोटे होते हैं तो किसी के सपने बड़े होते हैं तो ठीक उसी तरह आप भी अपने कुछ सपने जो की संजोकर रखे थे तो वे उसमें से कुछ आज की दिन पूरे हो सकते हैं आज की दिन आपकी चोटे-चोटे सपने जो की आज पूरे हो सकते हैं और इसी से आ अगर आपकी जीवन में कोई प्राब्लेम चल रही है या फिर कोई प्रेशन ही आपको बार-बार सता रही है उसका अगर हल जोती शास्तर क्यालो सार और कुंडली के अधर पर जानना चाते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं दोस्तों प्राब्लेम चाहे जैसी भी हो प्रे जड़ से मिल जाएगा और आपके सभी प्राब्लेम परिशानियों का समाधान भी किया जाएगा तो चले अब बात करते हैं आपका धनर राशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में दोस्तों किसी से विवाद आपको परिशान करेगा लेकिन सुख दुख जीवन का हिस्सा है ऐ ऐसे में अपनी भावनों पर पूरी तरह से नियंतरन रखें व्यावसाई जीवन में आपको अत्रिक्त जिम्मेदारियों का सामना करना पड़ सकता हैं संचार के विविनत तरीके आपको व्यस्ते रखते हैं और आपके कनेक्शन और नेटवर्किंग को भी बढ़ते हैं ल अगर हम करियर राशिपल के बात करें तो आफिस में आपको अपना ध्यान अपने काम पर ही केंद्रित रखने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि आपके आसपास बहुत से व्यवदन हैं इन परिशानियों से आपके काम में रुकावट भी आ सकती हैं इसलिए इन्हें नजर अंदाज करने की पूरी कोशिश करें आज आपको महसूस होगा कि आपके कारिक्षेत्र में कुछ ऐसी बाते हो रही हैं जो कि आपके बस में नहीं हैं आप इन समस्याओं का समधान भी नहीं ढुण पा रहे हैं सबसे अच्छा तरीका यही हैं कि आप कुछ समय के लिए शा जाते हैं यह दिन जो कि मन और अंजन से बर्पुर हैं जहां आप खुल कर जिना चाते हैं गरेलों कामों में आपका ध्यान अधिक होगा लेकिन इस दवरान अपने पार्टनोर को भी याद रखें उसके लिए खाना बनाएं या कोई रोमेंटिक गाना गए आपका हर अपन जो कि पूरा होगा बस थोड़ी मेहनत करने की जरूत है अधिक काम की वज़र से आज आप परेशान हो सकते हैं लेकिन इससे आपको यह पता चलेगा कि आपका जीवत सती आपके लिए कितना महतोपुना है दोस्तों रिष्टों में अगर कोई समस्या या फिर तनाव चल रहा है तो जितना जल्द हो सके इसे खत्म कर दे क्योंकि बासी फूल और बेजान रिष्टे कभी भी जिन्दिगी को गुलजार नहीं कर सकते हैं तो इस बात का ध्यान रखिए अगर आपके बीच में कोई शक का महल भी बन चुका है तो शांत एक जगह बैठ कर उसको आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्तर शिपल कैसा रहेगा उसके बारे में कुछ अंचाहे स्वास्त विकार आपके जीवन पर असर डाल सकते हैं हो सकता है कि यहाँ आपकी जीवन में होने वाली गत्वीदियों को भी प्रभावित कर सके अच्चा होगा आप तुरंत इसका उपचार करें इसके लिए आप किसी की भी सलाह ले सकते हैं ताकि आप परिशानी का पता लगा कर अपना स्वास्त सुदार सके साथ इस बात का ध्यान रखे हरो सुबह उटने के बाद व्यायम योगा और ध्यान जरू करें व्यायम करने से आपका शरित तंद्रुस् तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरू रखेगा तो दोस्तो आज की सुदू में बस इतना ही वीडियो सच में चलागा तो इस वीडियो को लाइक करेगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के जंग शेर करेगा और हमारे चैनल ट्रेनिंग राशुबल को सब्सक्राइब जरू क तो आज की सुरू में बस इतना ही दूस्तों मिलते के नहीं उड़े के साथ धन्यवाद